Hey everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे mawa icecream. ये आइसक्रीम जितनी टेस्टी होती है बनाना उतना ही आसान है। सिर्फ 10 मिनट में आइसक्रीम बनकर तैयार हो जाती और बहुत कुछ ज़्यादा चीज़ों की इसमें ज़रूरत नहीं, सिर्फ तीन चीज़ों से ही ये mawa icecream बनकर तैयार हो जाती। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं mawa icecream. आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप दूध ले लिया है। डेढ़ कप दूध को हमें एक कप दूध होने तक बॉईल कर लेना है। अब दूध को लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये बर्तन से चिपके ना। अब जो दूध है उसमें अच्छे से बॉईल आना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें मावा डाल देंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप मावा ले लिया है। ये होममेड मावा है, आप चाहें तो मार्केट वाला मावा भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम दो टेबल स्पून शक्कर डाल देंगे। शक्कर मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं की है क्योंकि जो आइसक्रीम है वो मावे से ही अच्छे से मीठी हो जाएगी, तो इसलिए इसमें ज़्यादा शक्कर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर मैंने तीन से चार केसर के धागे को दूध में डाल के रखा था ताकि अच्छे से कलर आ जाए, तो इसे भी मैंने दूध में डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जब तक दूध गाढ़ा हो रहा है तब तक हम ड्राई फ्रूट का पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ काजू और बादाम को पानी में भिगो कर रखा था तीन घंटे के लिए ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इनका पेस्ट बनाना थोड़ा इजी रहे। तो मैंने यहाँ पर बादाम का छिलका हटा दिया है। अब इन्हें हम जार में डाल देंगे और इनका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ड्राई फ्रूट के पेस्ट से आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी बनती, काफ़ी रिच फ्लेवर की आइसक्रीम बनकर तैयार होगी। तो अब ये पेस्ट हम दूध में डाल देंगे। अब यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तीन से चार मिनट के लिए और पका लेंगे। थोड़ा गाढ़ा कर लेंगे हम दूध को। अब जो दूध है बिल्कुल अच्छे से थिक हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी पर आ चुका है। तो अब मैंने यहाँ पर इंडक्शन को बंद कर दिया है और इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। जब दूध रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा तो हम इसे मोल्ड में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर स्टील के मोल्ड्स ले लिए, जो लंबी वाली आइसक्रीम आती है उसके मोल्ड्स मेरे पास है। तो मैंने अब इसमें जो आइसक्रीम का दूध हमने तैयार करके रखा था वो इन मोल्ड्स में डाल देंगे। अब इसे हमें एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देना है ताकि फिफ्टी परसेंट तक सेट हो जाए। जब ये फिफ्टी परसेंट सेट हो जाएगा उसके बाद हम इसमें आइसक्रीम स्टिक लगा देंगे। पहले अगर लगा देते तो ये अच्छे से सेट नहीं होता। तो मैंने यहाँ पर आइसक्रीम स्टिक लगा दी और इसे तीन घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया था। यहाँ पर हमारी mawa icecream बनकर तैयार है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, बहुत जल्दी ही बन जाती है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, bye bye. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।